RD SHARMA SOLUTIONS है, ये CLASS 12 है, Chapter 9 है continuity MCQ multiple choice questions. यहाँ जो क्वेश्चन है उससे पहले मैं आपको बता दूँ, तो रिकॉल करा देता हूँ कि limit x tends to a, अगर ये आप एफ एक्स पे लगा रहे हैं फंक्शन पे और ये एफ ए के बराबर आता है तो आप कहेंगे कि ये कॉन्टिन्यूस है। अब इस केस में जो ए है वो जीरो है, बेसिकली आप यहाँ पर क्या रखेंगे एफ जीरो, लेकिन आप जानते हैं एक्स जीरो पे ये के आएगा तो इसको आप के के बराबर कर दीजिए। तो अल्टीमेटली आपको इस फंक्शन की, ये जो एफ एक्स है, ये जो फंक्शन है जब x not equal to zero है, क्यों यूज करेंगे, क्योंकि x tends to a, x a के बराबर नहीं है, एक्स ए इसके करीब है, तो आपको ये यूज करना पड़ेगा। तो बेसिकली आपको limit x tends to a, इसका ये जो फंक्शन दिया हुआ है ऊपर वाला, इसकी लिमिट निकालनी है। तो फाइनली हम लिमिट निकालेंगे। अब इसमें हम एक काम करते हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को अलग-अलग लेके चलेंगे। न्यूमरेटर अलग ले लेते हैं। न्यूमरेटर इसका है 36 की पावर x माइनस 9 की पावर x माइनस 4 की पावर x प्लस 1। मैंने ये न्यूमरेटर लिया है, इसको n से इंगित कर देता हूं ताकि आपको पता रहे। न्यूमरेटर डिनोमिनेटर हम अलग-अलग कर रहे हैं। इसको कैसे लिखेंगे जी, 36 की पावर x है, 36 होता है नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, इसकी पावर x कर दीजिए तो इसकी पावर x हो जाएगा। और इसको अलग भी कर सकते हैं, 9 की पावर x 4 की पावर x, यहाँ रख दीजिए 9 की पावर x इंटू 4 की पावर x माइनस 9 की पावर x माइनस 4 की पावर x प्लस 1। इसमें 9 की पावर x कॉमन ले लीजिए, 4 की power x minus 1, minus 1 common ले लीजिए, 4 की पावर x माइनस 1। ये क्या बना, 9 की पावर x माइनस 1 और 4 की पावर x माइनस 1, ये आ गया जी। अब मैं आपको एक फार्मूला बता रहा हूँ, वो जो फार्मूला है वो इस तरीके का है कि लिमिट, ध्यान रखिएगा, x टेंड्स टू 0 जब हम करते हैं और a की power x minus 1 by x करते हैं तो ये होता है आपका लॉग a। क्या होता है, लॉग बेस ई ए, ये ध्यान रहेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक x यहां इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, एक x यहां इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, क्योंकि अपने आप किया है तो आपको ऊपर मल्टीप्लाई भी x और x से करना पड़ेगा ताकि ये कैंसिल हो जाए। यहाँ मैं लिमिट लगा दे रहा हूं x टेंड्स टू 0, यहां भी लगा दे रहे हैं लिमिट x टेंड्स टू 0। ये क्या बनेगा जी, जैसे अभी अभी मैंने बताया आपको, ये बनेगा आपका लॉग, अच्छा लॉग बेस ही तो इसको ln लिख सकते हैं, लॉग बेस ही ln होता है, ln आपका 9 हो गया और ये हो गया ln 4।
तो नाइन को लिख सकते हैं आप थ्री स्क्वायर, इसको लिख सकते हैं एल एन टू स्क्वायर, इसको बाहर ले आइए, टू लॉग थ्री और ये टू लॉग टू आ गया, टू टू ज़ा फोर, फोर इंटू लॉग टू और लॉग थ्री। तो लॉग टू लॉग थ्री वाला तो ये मिल रहा है जी, तो इसी को सही कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं, अभी हम सारा करेंगे। तो न्यूमरेटर में आपका जो आता है वो है फोर, ये एक्स स्क्वायर भी है तो four x square log two log three, clear. अब जा रहे हैं जी हम डिनोमिनेटर पे, डिनोमिनेटर करेंगे। अब डिनोमिनेटर में आपका दिया है ये रूट टू, ये डिनोमिनेटर चल रहा है root two minus root one plus cos x, तो root two one plus cos x होता है two cos square x by two. तो अगर इस पे हम रूट लगा दें तो क्या बाहर आएगा, बाहर आएगा root two into cos x by two, इसको यहाँ लिख देते हैं minus root two cos x by two, root two बाहर ले लीजिए जी, तो one minus cos x by two आ गया ये। अब one minus cos two theta होता है टू साइन स्क्वायर थीटा, तो जो भी कुछ होगा उसका हाफ हो जाता है यहाँ पर, तो उसको हम लिख सकते हैं two sine square theta by two, तो एक्स बाई टू का क्या हुआ, एक्स बाई फोर। अब क्योंकि ये है साइन एक्स बाय फोर का होल स्क्वायर, तो आपको नीचे भी कुछ ऐसा चाहिए जिससे हम लिमिट लगा सकें। तो नीचे हम इंक्लूड जो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं वो है एक्स बाय फोर का होल स्क्वायर, तो ऊपर भी आपको ये करना पड़ेगा एक्स बाय फोर का होल स्क्वायर। अब ये जो टर्म है इसको देख लीजिए, ये आया है sine x by four by x by four का होल स्क्वायर, और इसके अंदर लिमिट लगाएंगे, limit x tends to zero, तो ये हो जाएगा limit x tends to zero sine theta by theta, ये वन होता है, तो ये पूरा वन हो गया, ये पूरा का पूरा वन हो गया। तो आपको क्या मिलता है यहाँ पर टू रूट टू, ये टू यहां से आया और ये x square by four four ज़ा सिक्सटीन, तो नीचे क्या मिला आपको टू एट ज़ा कर दीजिए इसको, root two x square by eight. Numerator में क्या है जी, न्यूमरेटर में आपका four x square log two log three, x square से एक्स स्क्वायर काट दीजिए, एट को ऊपर ले जा रहा हूं मैं यहां पर, एट ऊपर जाएगा यहां इसके साथ, तो बनेगा थर्टी टू, तो इसको हम थर्टी टू लिख देते हैं, thirty two log two log three, नीचे रूट टू है तो ऊपर नीचे आप रूट टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, रूट टू रूट टू, तो ये रूट टू रूट टू नीचे वाला आपको देगा root two into root two होता है टू, तो इसको हटा के टू लिख दे रहा हूँ, ये टू किससे कटेगा सोलह से, और ये रूट टू ऑलरेडी है, सोलह root two log two log three, क्या आया जी ये, ये वाला आ गया।
ये इसका उत्तर है जी। F x is continuous for all, f x आपको ये दिया हुआ है, f x is continuous for all except, कुछ पॉइंट्स दिए कहां पर है कहां पर नहीं है। तो इसको ही चर्चा करने से पहले थोड़ा सा आप ये देखिए कि आपको मॉड एक्स अच्छे से पता होना चाहिए। मॉडुलस एक्स में क्या आएगा बाहर क्या नहीं आएगा, ये ये सारा क्वेश्चन जो है वो इसी पे बेस्ड है। तो इसको समझने के लिए आप जरा एक नंबर लाइन बनाइए। यहां क्या क्या पॉइंट है, जीरो वन, ये जीरो हो गया, ये वन हो गया। तो x जब जीरो और वन नहीं है तो आप ये लेंगे, x जब जीरो और वन है तो ये लेंगे। तो x zero पे आपको वन लेना है और x one पे ये वन है ही, आपको एफ एक्स लेना है माइनस वन। ये हो गया। अब मेन हमारी बात जो आती है वो इस पे आती है, ये वाले पे। तो अभी देखिए इसको हम देखेंगे कि यहां पर हमको क्या वैल्यू मिलती है, तो इसको हमको बनाना पड़ेगा। इसको मैं बनाऊंगा, देखिए कैसे बनता है। सबसे पहले ये एफ एक्स है, ये किसके बराबर है, एक एक करके बनाता हूं इसको। क्या क्या परिधियां बन रही है ये देख लीजिए ध्यान से। इसमें परिधियां ये बन रही है या बाउंड्रीज ये बन रही है कि सबसे पहला आप यहां पर देखिए इसको हम कैसे लिखेंगे, इसको हम लिख सकते हैं, यहां लिख देता हूं, ये वाला है mod x square minus x by x square minus x. Mod x square minus x को लिख सकते हैं यहां पर x into x minus one, नीचे आपका एक्स स्क्वायर माइनस एक्स है, ये मॉड में है। तो मॉड को अलग भी कर सकते हैं आप, मॉड एक्स लिख सकते हैं इसको, मॉड एक्स माइनस वन लिख सकते हैं, नीचे आपका इसको भी लिख सकते हैं एक्स एक्स माइनस वन, इसको भी ऐसे लिख सकते हैं। अब आपको मॉड पे ध्यान देना है कि आपको क्या वैल्यू मिल रही है, राइट। पहली चीज ये है कि अगर x one से बड़ा है तब क्या मिलेगा। अगर x one से बड़ा है तो x, जैसे मॉड x जो होता है, अगर x ग्रेटर देन जीरो है तो ये x मिलेगा, x लेस देन जीरो है तो आपको माइनस एक्स करना पड़ेगा, जो भी वैल्यू आएगी उसके साथ माइनस लगाना पड़ेगा। तो ये चीज है, है ना। इसके लिए अगर हम यहां तो हमको इसको ये समझ में आ गया कि जब हम पहली चीज ये देखिएगा ध्यान से, x जब हम ग्रेटर देन वन पे है, वन से ऊपर तो सभी कुछ पॉजिटिव है, तो ये भी पॉजिटिव है, यानी कि x, x ये भी पॉजिटिव है, ये x, और नीचे आपका x, x minus one है ही, ये कैंसिल हो गया, वन बनेगा। तो अगर ये x ग्रेटर देन वन है तो आपको वन मिलेगा। अब आइए x लेस देन जीरो पे, x लेस देन जीरो पे क्या हुआ है, क्या, क्या है ये तो मैंने अभी बताया x लेस देन जीरो पे माइनस एक्स है, इसका मतलब ये तो माइनस एक्स मिलेगा आपको, ये वाला।
ये मॉड एक्स माइनस वन, अब आप देखिए इसको एग्जाम्पल के तौर पर लीजिए, अगर मैं जीरो से कम लेके जा रहा हूं तो जीरो से कम लेके जा रहे हैं, मान लीजिए मान लीजिए मैं माइनस वन रखना चाहता हूं, तो यहाँ क्या मिलेगा, एक्स या माइनस वन रख दीजिए, माइनस वन माइनस वन, यानी माइनस टू मिल रहा है आपको, माइनस टू मिल रहा है। और माइनस टू का जो मॉड लेंगे तो आप, क्योंकि वैल्यू जो है वो नेगेटिव में आएगी, तो आप ये समझ लीजिए कि ये इसको जब खोलेंगे तो ये आएगा minus x minus one, clear है ना। नीचे आपका है एक्स एक्स माइनस वन, ये इससे कैंसिल कर दीजिए, माइनस माइनस प्लस हो गया। तो अगर x ये लेस देन जीरो है तब भी आपको वन मिल रहा है, राइट। तीसरे पे आते हैं, ये वन हो गया, ये भी वन हो गया। अब तीसरे पे आते हैं, अगर इस जगह की बात चल रही है, अगर x जो है वो जीरो और वन के बीच में है, तो जीरो और वन के बीच में क्या है, अगर जीरो और वन के बीच में है तो सीधी सी बात है कि जो मॉड एक्स है, मॉड एक्स है ये तो पॉजिटिव है, तो ये आपको एक्स ही मिलेगा। लेकिन x minus one, x minus one, ये x माइनस वन बराबर जीरो करके देखिए तो x बराबर वन पे ये इसकी परिधि है, इसका मतलब यहां पॉजिटिव है यहां नेगेटिव है, तो ये आपको मिलेगा नेगेटिव, ये तो आपको x मिला, ये आपका नेगेटिव x माइनस वन मिलेगा, नीचे आपका x x minus one है ही, ठीक है जी। तो ये काट दीजिए, आपको माइनस वन मिलेगा। तो ये अगर x जीरो से बड़ा है और वन से छोटा है तो आपको ये माइनस वन मिलेगा। बाकी आपको दिया ही है, x बराबर जीरो पे वन है, x बराबर वन पे ये माइनस वन है। हाँ, अब इसको मिला लेते हैं, यानी अब हम ये समझ में आ गया कि x वन पे और मतलब इसको हम अब एक चीज कर रहे हैं, x greater than one, x बराबर वन, दोनों अलग अलग वैल्यू है, तो इसको आपको एक ही करना पड़ेगा, यानी एक नहीं कर सकते इसको, बस आप कह सकते हैं कि x ग्रेटर देन वन पे ही आपको वन मिलेगा। इन दोनों को देखा हमने, क्योंकि वन वन की बात हो रही है ना अभी, अगर ये वन से कम है, जीरो से ऊपर है तो तो ये मिल रहा है, मतलब अलग अलग वैल्यूज मिल रही है, तो हम इसको कंबाइन नहीं कर सकते। लेकिन x अगर लेस देन इक्वल टू जीरो है, यानी लेस देन जीरो है, लेस देन जीरो है और इक्वल टू जीरो है, दोनों में आपको वन मिल रहा है, तो यहां पर वन लिख दीजिए। तीसरा जो आएगा x जीरो से बड़ा है, ये जीरो से बड़ा है और वन से छोटा है और वन के बराबर भी है, वन से छोटा वन से बराबर, दोनों में माइनस वन मिल रहा है, तो आप इसको कंबाइन कर सकते हैं, तो ये हो गया माइनस वन। तो फाइनल आपका एफ एक्स क्या बनता है, x वन के ऊपर जाइए तो वन, x जीरो से नीचे जाइए या जीरो के बराबर है तो वन, x जीरो और वन जिसमें जीरो इंक्लूडेड नहीं है, वन इंक्लूडेड है, वो है माइनस वन। ये सब समझ में आ गया।
अब यहां अगर आपको समझ में आता है तो अब इसका हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ले सकते हैं। कैसे? अगर आप इसका लेफ्ट हैंड लिमिट लें और आप किस पॉइंट पे चेक कर रहे हैं, इसको जीरो और वन, आप जीरो पे कर सकते हैं, वन पे कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल हम आप देखिए कि हम जीरो पे ही इसको बता देंगे कि ये कॉन्टिन्यूअस नहीं बन रहा है। कैसे? जीरो पे आइए, जीरो से अगर आप बराबर है, लेस है तो वन है ये, और जीरो से अगर आप ऊपर है तो आपका क्या है, माइनस वन है ये। इसका मतलब अगर आप अगर आप जीरो पे, मतलब यहां लेते हैं जीरो माइनस और यहां लेते हैं जीरो प्लस, यानी x tends to zero minus, x tends to zero plus, तो आप यहीं दे, यहीं पे देख रहे हैं कि जीरो के नीचे ये वन है, जीरो के ऊपर ये माइनस वन है। और इसको इस तरीके समझिए कि अगर हम एफ एक्स पे लिमिट लगाते हैं एक्स जीरो माइनस, तो आपका क्या बन रहा है, ये वन बन रहा है। और यहां लगाते हैं limit x tends to zero plus f x पे, जो यहां पर माइनस वन बन रहा है। तो क्योंकि दोनों लिमिट जो है वो बराबर नहीं है, यानी कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट बराबर नहीं है, तो इसका मतलब आप कह सकते हैं कि ये वन जीरो पे तो वैलिड नहीं है। यहां से यहां क्लियर हो गया। अब इसका उत्तर यह है कि जीरो पे तो हो गया, अब आप वन पे आइए। अगर x one के ऊपर जा रहा है तो वन है, लेकिन x one के नीचे जा रहा है तो माइनस वन है, तो ये भी लिमिट मैच नहीं कर रही है। कहने का मतलब limit x tends to zero plus one plus is not equal to, क्योंकि वन प्लस पे वन के ऊपर जाते ये वन मिलेगा, और limit x tends to zero one minus, जैसे वन के नीचे जाते हैं तो क्या मिल रहा है आपको, इसको फाइनल कॉम्बिनेशन देखिए माइनस वन मिल रहा है या माइनस वन, ये दोनों बराबर नहीं है, ये एफ एक्स की बात हो रही है, तो ये दोनों भी बराबर नहीं है, तो ना तो जीरो पे ये कॉन्टिन्यूस है ना वन पे कॉन्टिन्यूस है, बाकी और कॉन्टिन्यूस हो सकता है। ये इसको आप मैं क्लियर कर देता हूं ताकि आपको एक आइडिया रहे हमने क्या किया है। जीरो पे भी देखेंगे जी और वन पे भी देखेंगे, है ना। ये one minus h one plus h का तरीका मैं आपको ऑलरेडी सिखा चुका हूं, बता चुका हूं आपको। मैंने जो फाइनल ये बनाया ना वर्जन, ये वाला जो बनाया था, इसको ध्यान रखना है। ये जो फाइनल बना दिया था ना, इसके हिसाब से दिख रहा है कि साहब ये कंटिन्यूस नहीं है, लेकिन लिखना आपको इस तरीके से। इस क्वेश्चन में x जब पाई बाय टू नहीं है तो ये लेना है, x पाई बाय टू है तो ये लेना है, और कॉन्टिन्यूस अगर ये है पाई बाय टू पे तो k क्या होगा। तो आपका देखिए ये जो f पाई बाय टू है, बेसिकली f pi by two ये आपका के के बराबर है। और ये वैसे लिमिट अगर लगाएं और Continuity चेक करें तो आपको क्या होना चाहिए, limit x tends to pi by two, और ये इसको मैं अगर इस पूरे को एफ एक्स ही मान लूँ तो ये एफ एक्स है, ये अगर एफ पाई बाई टू के बराबर है तो के के बराबर है। तो हमको इस ऊपर वाले की, ये वाला जो टर्म है ऊपर वाला, इसका लिमिट लेना है x tends to pi by two पे और वो बराबर के के कर देना है। तो इसका लिमिट निकालना है बेसिकली। तो एक एक करके मैं आपको पहले तो सोल्यूशन दिखा दूं ताकि आपको आइडिया रहे कि हम क्या कर रहे हैं, या आप खुद भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैं एक एक टर्म लूंगा और एक एक टर्म को रिजॉल्व करके फिर देखेंगे हमको फाइनल क्या मिलता है। तो हम पहला ये ले रहे हैं वन माइनस साइन एक्स। ध्यान रहेगा आपको कि हर जगह हम एक्स को pi by two minus h रखेंगे, यही करते हैं हम left hand limit right hand limit में। तो pi by two minus h पे करो, pi by two pi pi by two plus h पे करो आप, अल्टीमेटली इसको इक्वेट करना है के से, और Continuity है तो left hand limit right hand limit के बराबर होगी। तो हम केवल ये pi by two minus h करके या कहें लिमिट लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल के इक्वेट कर देंगे। Pi by two minus h x की जगह रखने वाला हूं पहली चीज, और हर जगह जहां भी मौका लगेगा limit h tends to zero लगाएंगे। एच लिया ना ये, तो एच टेंड्स टू जीरो लगाएंगे, यहां पर टी लिया हुआ एक ही बात है। पहला लीजिए वन माइनस साइन एक्स, तो वन माइनस साइन एक्स को हम लिख सकते हैं one minus sine x is x की जगह pi by two minus x कर रहे हैं, ये हर जगह हम रिप्लेस करेंगे। तो वन माइनस, पहले ये, ये वाला टर्म ले रहे हैं, तो ये होगा sine pi by two minus x, ये क्या हो गया one minus sine nine sine ninety minus theta होता है कॉस थीटा, तो वन माइनस कॉस थीटा हो गया ये। वन माइनस कॉस एक्स को कैसे लिख सकते हैं आप, टू साइन स्क्वायर एच है ये, two sine square h by two, ये हो गया, ये एच बाई टू है ये, तो two sine square h by two है ये, तो हम एच स्क्वायर बाय फोर नीचे रखेंगे और इसी को एच स्क्वायर बाय फोर ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे। ये हमने क्यों किया, क्योंकि ये जो टर्म बना वो ही बना two sine h by two by h by two का होल स्क्वायर। और आप जानते हैं limit sine theta by theta, theta tends to zero, ये होता है वन, ये वन हो गया, ये आपका एच स्क्वायर बाय फोर है ही ऑलरेडी, तो two into h square by four में आपको मिलेगा एच स्क्वायर बाय टू, तो एच स्क्वायर बाय टू आपको मिल गया, ये वन हो गया, एक से ये मिला। एक एक टर्म कर रहा हूं मैं अलग अलग। सेकंड टर्म है आपका ये पाई माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर, तो pi minus two x की क्या जगह क्या रख रहे हैं जी, pi by two minus h, तो यहाँ रखेंगे आप pi by two minus h. पहले इसको रिजॉल्व करता हूँ, फिर इसको हम स्क्वायर कर लेंगे। तो ये हो गया pi minus two into pi by two और प्लस टू एच, ये तो कैंसिल हो गया, ये पाई पाई से कैंसिल हो गया, टू एच है। फाइनल हमको स्क्वायर करना है, ये आपका आ गया फोर एच स्क्वायर। तो आपको ये वाला टर्म क्या देगा, ये टर्म आपको दे रहा है, ऊपर वाला जो है वह एच स्क्वायर बाय फोर है, वन माइनस साइन एक्स से ये आया ना, ऊपर आया आपका h square by two, sorry h square by two, और नीचे वाला टर्म आया है आपका फोर एच स्क्वायर। तो इससे ये कैंसिल हो गया, आपका बना वन बाय एट। तो ये पूरा आपको वन बाय एट दे रहा है। अब आते हैं हम इस पे लॉग साइन एक्स पे, इसका भी कलर चेंज कर देता हूं ताकि आपको पता रहे सारे टर्म में अलग अलग कर रहा हूं। लॉग साइन साइन एक्स, पहले हम साइन एक्स से डील कर लेते हैं। ये साइन एक्स, तो साइन एक्स की जगह क्या डालना है, pi by two minus x, तो ये क्या बनेगा एच, तो ये बनेगा कॉस एच। कॉस एच को कैसे लिख सकते हैं आप, under root one minus sine square h, क्योंकि sine square theta plus cos square theta one होता है, तो इसकी जगह one under root one minus sine square h लिख सकते हैं। अब ये लॉग है तो हमको इसका कुछ ना कुछ पावर बाहर लानी पड़ेगी, तो ये लॉग है, इसको हम लिख सकते हैं one minus sine square h की पावर हाफ, हाफ इधर चला जाएगा, तो half log one minus sine square h. अब आप इसमें भी और अगले वाले में भी एक चीज हम लगाएंगे, वो होता है log one plus x by x limit x tends to zero, ये होता है वन। तो क्योंकि यहाँ लॉग है one minus sine square h, तो नीचे आपको माइनस साइन स्क्वायर एच चाहिए, है ना, तभी तो ये log one plus minus sine square h by minus sine square h बनेगा। क्योंकि आपने खुद ही इंक्लूड किया है तो आपको ऊपर भी माइनस साइन स्क्वायर एच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब इस पूरे टर्म में मैं लिमिट लगा दे रहा हूं, limit h tends to zero, और इसके हिसाब से ये बनेगा, ये हाफ आपका है ही, और ऊपर आपका है माइनस साइन स्क्वायर एच। अब इसको ऐसे ही रखते हैं, नीचे वाले को पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो लॉग के बाद क्या टर्म है पहले वो लेंगे, फिर लॉग में बाद में लगाऊंगा। तो इसके लिए भी कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा। ओके, यहां पर आइए, ये है लॉग, लॉग नहीं लिख रहा हूं, ये चौथा है, one plus pi square minus four pi x plus four x square. तो ये one plus pi square minus four pi x की जगह रख रहे हैं pi by two minus x plus four, यहां पर भी pi by two minus x का होल स्क्वायर, एच का होल स्क्वायर।
One plus pi square minus four into pi into pi by two और ये plus four pi h plus four, इसको खोल देते हैं, pi by pi square by four plus h square minus two into pi by two into h, ये पाई एच बनेगा। खोल देते हैं इसको, वन प्लस पाई स्क्वायर, ये तो टू पाई स्क्वायर हो गया, तो two pi square minus two pi square plus four pi h plus four into four, ये पाई स्क्वायर बनेगा, प्लस फोर एच स्क्वायर और माइनस फोर पाई एच। इसको इससे हटा दीजिए, ये है पाई, ये माइनस टू पाई स्क्वायर, ये pi square pi square two pi square, ये इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, तो आपका बना one plus four h square. लेकिन ध्यान रखिए लॉग में है, तो लॉग हो गया one plus four h square. अभी अभी मैंने आपको बताया कि ये एक्स है तो ये नीचे एक्स होना चाहिए, नीचे अगर फोर एच स्क्वायर हम इंट्रोड्यूस करेंगे तो ऊपर भी आपका फोर एच स्क्वायर होना चाहिए। इसमें लिमिट लगा दे रहा हूं मैं, log one plus x by x, ये वाले में ये वन हो जाएगा। यहाँ बना फोर एच स्क्वायर, यहाँ है minus half sine square h. अब इसका ऊपर नीचे कर देंगे, यानी कि लॉग साइन एक्स ये है, माइनस हाफ माइनस हाफ ये हो गया साइन स्क्वायर एच, और नीचे आपका आ गया ये फोर एच स्क्वायर, राइट। तो ये sine square h by h square, इसमें भी लिमिट लगाएंगे ये वाला टर्म, तो ये वन बन जाएगा। नीचे क्या बना आपका minus one by four two ज़ा एट। ये वाला टर्म है, ये वाला केवल आपको याद है, ये वाला जो टर्म था क्या, वन बाई एट, तो इसका मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए one by eight into minus one by eight होगा minus one by eight eight ज़ा सिक्सटी फोर। ये किसके बराबर करेंगे, के के बराबर, तो के आ गया minus one by one by sixty four, यही इसका आंसर है। अब ये जो सवाल है इसको हम करते हैं अगली बार, तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।